ओम्श्री महाप्रग्य गुरवी नमहा जै महाप्रग्य का जाप करो भव भव का अघसन पाप हरो जै महाप्रग्य का जाप करो स्वतंत्रता का मुल्य कितना है जब प्रस्न हुआ और चिंतन चला कि सुख क्या है दुख क्या है तो स्मृति साहित्य में लिखा गया सर्वं परवसं दुखं सर्वं आत्वसं शुखं एक सुख और दुख की अलग परिभाशा की गई पदार्थ निर्पेक्ष परिभाशा की गई बहुत बार सुख और दुख की परिभाशा पदार्थ सापेक्ष होती है कि अमुक चीज मिलती है तो आदमी सुखी बनता है और नहीं मिलती है तो दुखी बन जाता है अमुक संयोग मिलता है तो आदमी सुखी बनता है और अमुक संयोग नहीं मिलता तो आदमी दुखी बन जाता है यह सापिक्ष परिभासा की जाती है पर यह एक नए धंकी परिवासा है कि परवस्ता दुख है और श्ववस्ता सुख है इसका अर्थ है कि कोई भी आदमी किसी दूसरे के बस में रहना नहीं चाहता अपने बस में ही रहना चाहता है और अपने बस में रहना सुख है दूसरे के बस में रहना दुख भगवान महाबीर ने आहिंसा की परिभासा के साथ एक बात कहीं कि नो अज्जावे अब्बा किशी को परतंत्र मत बनाओ किशी को अपने अधीन मत बनाओ बहुत बड़ी बात है किशी को अपने अधीन मत बनाओ और सारे ब्यवार में देखते हैं तो हर आदमी दूसरे को अपने अधीन रखना चाहता है पिताब पुत्र में भी लड़ा इस बात की है क का ये मेरे इच्छा के अनुसार नहीं चलता मेरे बस में नहीं है बस में रहता वह पुत्र अच्छा हो जाता है और बस में नहीं रहता वह पुत्र अच्छा नहीं होता सास बहु की लड़ाई भी यही है कि बहु मेरे बस में नहीं है मेरी बात नहीं मानती है भाई भाई में भी यही लड़ाई और साइद गुरू चेलों में भी यही लड़ाई है गुरू भी कहता है चेला मेरे बस में नहीं है मेरे अधिन नहीं है यह लड़ाई सारी स्वबस्तार परवस्ता की लड़ाई है बस्ता की लड़ाई है का मेरे बस में है या नहीं है लड़ाई तो यही है हर आदमी दूसरे को अपने बस में रखना चाहता है और इसी लिए तंत्र सास्त्र में और मंत्र सास्त्र में बसी करन मंत्र पर बहुत बल दिया गया बहुत जगह जगह प्रयोग मिलते है दूसरे को बस में करने के बसी करन के मंत्र कि इस मंत्र का प्रियोक करो तुम्हारा पती तुम्हारे बस में हो जाएगा तुम्हारा ससूर तुम्हारे बस में हो जाएगा या मुख्विक्ती तुम्हारे बस में हो जाएगा सासक तुम्हारे बस में हो जाएगा बशी करण मंत्र अब स्वतंत्रता परतंत्रता की बात है एक और बशीकरण की बात है बशीकरण का आर्थ तो परतंत्र बनाना है दूसरे को अपने बस में कर लेना है एक व्यक्ति ने बशीकरण मंत्र की साधना शुरू मंत्र काफी अच्छे डंग से साधा बिद्धा शिद्ध हो गई तो जो बिद्धा की अधिश्ठात्री देवी थी वह सामने प्रगट हूई उसने का बोलो मुझे क्यों आमंत्र किया तुमने बोला की मा मैं बशीकर्ण मंत्र शिद्ध करना चाहता हूँ तुम मेरा सहयोग करो और मुझे बशी करन मंत्र शिद्ध हो जाए तो देवी ने कहा तुम मुझे अपने बस में रखना चाहते हो कहा बशी करन मंत्र देए कि देवी को भी आराधा अपने बस में कर लिया और फिर जब काम हो उसे बुलाओ और उसे काम करा देवी ने कहा कि पहले अपनी शूरत तो देख लो जिरा काश में जिरा मूँ देख लो साधना तू करना चाहते हो मुझे बस में करना चाहते हो उससे पहले अपना मूँ देखो दरपण में कि कैसा है वह दम हका बका सा रह गया बोला क्या मैं क्या देखूं यह देखो कि तुम्हारा गाव है गाव के लोग तुम्हारे बस में है या नहीं बिलकुल नहीं पडोसी तुम्हारे बस में है कि नहीं है तुम्हारे माता पिता बस में है कि नहीं है भाई, भाई तो बिलकुल मैं इस दिसा में जाता हूँ तो भाई इस दिसा में जाती है उल्टे चलने वाले अरे और सब को छोड़ो तुमारी पत्नी तो तुमारे बस में है कि बस में होती तो तुम्हें साथ ताही किस लिए मैं है बिल्कुल बस में नहीं है एक भी बात मेरी नहीं मानती है देवी ने का चलो कोई बात नहीं ये बताओ तुम्हारा मन तो तुम्हारे बस में है कि अब तो बिल्कुल नहीं है देवी बोली तुम्हारा मन बस में नहीं पत्नी बस में नहीं परिवार बस में नहीं, पडोसी बस में नहीं, गाउं बस में नहीं, मुझे बस में करना चाहते हो, इसको छोड़ दो, नहीं तो मार खाओगे और मर जाओगे। और वही लाल सा दुख पेदा करती है, परवस्त आदमी दुख की अनुभ होता है, एक जंगली जानवर जंगल में रहता है, शायद खाने में कछिनाई ही होती होगी, मुझे से मिलता होगा, फिर भी मस्ति में रहता है, और एक वह जानवर, शेर चीता भालू कोई भी जिसको पिजड़े में लाकर बान दिया, जन्तु आले बना दिया, उसमें रख दिया, बेचरा कितना दुख ही हो जाता है, साय खाने को जादा देते हैं, फिर भी दुखी है, क्योंकि अपने इच्छा से काम नहीं कर सकता, जहां इच्छा का निरोध जबरदस्ती किया जाता है, महां दुख पेदा होता है, इच्छा का निरोध करना सुख भी है, और इच्छा का निरोध करना दुख भी है, ब्यक्ति अपने इच्छा से इच्छा का निरोद करता है अपने चेतना से इच्छा का निरोद करता है तो सुख बढ़ता है और जवरदस्ती को इच्छा का निरोद करता है तो दुख बढ़ जाता है बहुत सारे जो बच्चे हैं क्यों बिगड़ते हैं कि उन पर जबर्दस्ती उनकी इच्छा को रोका जा सकता है समझाया नहीं जाता है जबर्दस्ती रोका जाता है तो फिर डुखी बन जाते हैं उच्छा काम भी नहीं करती हैं हमारे मुनी भी जो छोटी छोटी आते हैं परिवारों से तो कोई बड़े साद्वों उनको डांटें कहते हैं तो वे कहते हैं वापस आप मुझे डांटों मत पहले समझा दो कि ये काम अच्छा ऋनी है और करना नहीं है सिधा मद्दान तो बात भी ठीक है पहले समझाओ उनको कभी ये काम करना तुमारे हित्मे नहीं है ये काम करना अच्छा नहीं है स्रेयस नहीं है समझाओ समझाना और जब समझ में आ जाए तो फिर उससे छुड़ा दोगा छोड़ देगा अपने आद जब वर्दस्ती मत करो परवस मत बनाओ किशी को एक भूख बड़ा प्रयोग है स्वतंत्ता का कि सब को अपनी इच्छा का आदर करने दो मुनी के लिए एक विधान है कि सहयोग लेना है दो मुनी है एक मुनी को सहयोग की अपिक्षा है दूसरे मुनी से सहयोग लेना है यह नहीं कह सकता कि तुम मेरा काम करो, तुमे करना पड़ेगा ऐसा नहीं कह सकता वह जाकर विनमृता की साथ कहता है कि मुनी वर आज मुझे यह अपिक्षा है इच्छम आओ यू बनते हैं अगर आप अपने इच्छा से करना चाहो तो मेरा सहयोग कर दो अब दोनों भासाओं में कितना अंतर आ गया ये सारा अंतर एक भासा भीवीक का होता है एक तो सीधा उस पर लाद दो वह और ज्यादा उतेजित हो जाएगा और एक उस पर आरोपित मत करो भार मत लादो उसके भीतर से उस चेतना को प्रगट करो तो मुझे सहयोग की अपेक्सा है यदि आप कृपा करें और मुझे सहयोग दें तो मैं बड़ा कृतार्स हो जाओंगा अपने आप उसके मन में आती है ये परवस नहीं बनाया उसको जब रद्षिके दिया नहीं तुझे करना पढ़ेगा इसका मतलब उसके नकेल डाल दी नाक में नकेल डाल दी तुझे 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 तुछ चलना ही पढ़ेगा meditating नाक में ये सहरा अंतर आ जाता है हम जब व्यवार का तरीका क्या होना चाहिए ऐसा बिनम्रता पुर्ण हो जिससे सामने वाली व्यक्ति में स्वयम सूर्च प्रेजना जागे कि मुझे ये करना चाहिए जबर्दस्ती रोको मना ही करो तो नहीं कर रहा है तो भी करेगा तरह एक मनोबयानिक द्रिश्टी है कि निशेद सीधा निशेद करो इसका मतलब उसे करने के लिए प्रेरित करो कोई बहुत दिंग मारने वाला आदमी था गप्पी आदमी दिंग मारने वाला बड़ी दिंगे मार हांकने है कुछ लो बाहर गाहों में यापार करने जाता और बहुत देरी से आता पत्नी कहती देखो सांच का समय इतने देरी से आये हो रात पड़ गई भोजन कब होगा बहुत देरी कर देते हो तुम्हें क्या पता जो जाता उसको पता है कि मैं कितने मुश्किल से आता हूँ कभी कहता आज पांच चौर मिल गई मैंने उसकिल से उन सब को डांता और सब से छुटकारा पाकर आया कभी कुछ कभी कुछ कभी कुछ बहाना लेता एक दिन बहुत देरी से आया तो पते ने कहा बहुत देरी से आये हुआ आज तो और देरी कर दी तो आज तो पुछो मत तुम्हेरा सो भाग रहना था आ गया नहीं तो आने का कोई प्रस्ट नहीं था क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या इतने चोड मिल गई यह हुआ पतनी ने सोचा य्टने चोर रोज कहां से आते एक देन पतनी ने बेश बड़ला और उसी रास्ते पर गई और जब आने लगा तो एक ऐसा जोर से हाकल की गिरा दे पोटली को पोटली गिरा दी जा चला जा चला गया अब पतनी दूसरे रास्ते से पोटली लेकर घर पर पहुंच गई और भै धीमे धीमे देरी सी आया भूला आज तो बस आना था आगया आज तो इतने खुंखार चोर मिले थे और तो क्या हुआ मेरी पोटली भी छीन ली और पोटली नहीं छीनी थी एक खपड और मारा था बस आगया खेर समझो इतने में वह बोली भले आजमी क्यों रो जुट बोलते हो जुट बोलते हो सामने लाकर पोटली ये तुम्हारी पोटली और कोई चोर नहीं था कहां दस वीश चोर थे मैं तो थी अच्छा तुम थी गया तब मुझे ये लगा तो सही जिस इकती का नियंतर नहीं होता और अपने सीख बोहर चला जाता है मन पर नियंतर नहीं बाणी पर नियंतरं नहीं कभी जूट बोलता है, कभी चोरी करता है, कभी बहाना करता है, सब कुछ करता है तो ये इंद्रियां पांच, मन, छठा और चाहर कसाई एक सीमा बन गई, इन दस पर विजय पाने वाला स्वतंत्र आदमी है दुनिया में और इन दस पर जिसका नियंतर नहीं है, वा परवस आदमी है इस आर्थ में वैं स्मृति का वक्ति याद करें सर्वं परवसं दुखं, सर्वं आत्म वसं सुखं परवस्ता दुख है, अब परवस्ता का क्या आर्थ करें क्या दूसरे की बात को मानना दूसरे के अधिन रहना अधिन रहना होता है एक अधिन में समझ कम है और वह अगर दूसरे के अधिन नहीं रहेगा तो और बिगड़ जाएगा चोचा बच्चा है दो वरस का अगर माता के अधिन नहीं रहेगा तो उसका भरनपोशन भी नहीं होगा अधीनता का हमें अर्थ समझना है और सबसे पहले उसका अध्यात्मिक अर्थ हम अध्यात्म के संदर्व में समझने का प्रेट न करें कि स्वतंत्रता क्या है और परतंत्रता क्या है स्वतंत्रता सुख है और परतंत्रता दुख है इसका ताटपरी क्या है इसका मूल आर्थ होगा कि अपने पर विजे पाना स्वतंत्रता है और अपने पर विजे नह पाना अपने इंड्रियों को खुला छोड़ देना मन को खुला छोड़ देना क्रोध आजी को खुला छोड़ देना यह आदमी की परतंत्रता है यदि हम इस परतंत्रता को ठीक समझ सके तो इसका उपयोग व्यवहार में भी होता है वही राष्ट्र स्वतंत्र रह सकता है हो सकता है जिसके नागरिक चरित्रवान होते जिसके नागरिक चरित्रवान नहीं होते जहां नईतिक्ता का मुल्य नहीं होता वह लंबी समय तक स्वतंत्र रह नहीं सकता परतंत्रता ही परतंत्रता आजमी धन से इतना दब जाता है इतना परतंत्र बन जाता है कि धन देकर जो चाहो सो करा लो एक किसी जक्ती ने टिपणी की थी की भरत का आदमी का क्या थोड़ा प्रलोभन दो धन दो अचाहे सो कराल कुछ अर्थों में बात भी ठीक है धन के प्रलोभन द्वारा ऐसे अकारी होते हैं अब सेना है श्मरक्षा के लिए वहां भी कभी कभी धन का प्रयोग चल जाता है सेना के लिए आयुदों की खरीद करनी है बढ़िया चाहिए वहां भी कुछ दो नंबर की आ जाते है अब बहला और क्या होगा चाहे सेना को छित्रद को देखो चाहे प्रसासन को देखो है ब्यापार की तो बात ही गया बाजार तो भरा पड़ा आई से वहां तो स्वतंत्रता है यह नहीं बास्तव में जब बाजार में स्वतंत्रता आए तो राष्ट को स्वतंत्र कहलाने का अधिकार है बाजार में तो पूरी परतंत्रता है आदमी इतना पैसे से दबा हुआ ही कि पैसे के सिवाय कुछ सो़ता candidate नहीं तो फिर कुछ होता नहीं है इसलिए हम स्वतंतर्ता और परतंतर्ता दो संदर्बों में समचने का प्रेतन करें एक अध्यात्मिक संदर्थ कि वह स्वतंतर्ता का अर्द क्या है और एक भोगोलिक संदर्व वहाँ स्वतंत्रता और परतंत्रता का अर्थ अलग है अध्यात्मिक संदर्व में जिसका अपने पर नियंत्रन है वे स्वतंत्र है जिसका अपने पर नियंत्रन नहीं है वे आद्मिक परतंत्र है ये अध्यात्मिक परिभाशा है और भौगोलिक परिभाशा कि जिस भूमी पर रहने वाले लोगों का सासने वै राष्ट स्वतंत रहे और उस भूखन्ड पर किसी दूसरे का सासने वै राष्ट परतंत रहे अब इसको तीसरे अर्थ में समझने का प्रेतने करें और वह है आर्थिक जीवन क्योंकि आर्थ है मनुस्य के जीवन को चलाने वाली सबसे बड़ी सक्ती आर्थ है धन है उसके संदर में करें तो यह होगा कि जो आदमी धन के प्रलोभन में आकर अकर्णिय कारिय नहीं करता वह स्वतंत्र है और धन का लालच धन का प्रलोभन आदमी को सब कुछ करा लेता है वह आदमी परतंत्र है इसलिए हम स्वतंत्र और परतंत्र के अर्थ को अनेक संदर्भो में समचने का प्रेत्न करें केवल भूखंड के आधार कर ही नह करें इसलिए आचारी तुलसी ने जब हिंदुस्तान आजाद हुआ था पहले ही बर्ष आजादी के दिन आचारी बर ने गीत बनाया था उस गीत का प्रारम विशिशे होता है असलिए आजादी अपनाओ यह नईतिक मुल्यों के संदर में था चरित्र के संदर में था एक आजादी तो मिल गई जो ब्रिटिश शत्ता थी यहां से चली गई और हिंदुस्तान का रज यह हिंदुस्तान के हाथ में आ गया यहां के निवाच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् अपनी भूमी पर अपना शासन हमारा है यह तो हमें प्राप्त है किन्तु अपनी भूमी पर अपने बाजार पर और अपनी कारिय प्रणाली पर नई तिक्ता का सासन हुआ या नहीं हुआ अगर नई तिक मुल्यों का विकाश नहीं जुड़ा हुआ है तो हम बस्तम में परतंत्र के परतंत्र हैं और नईतिक मुल्यों का विकाश है तो सई अर्थ में श्वतंत्र हो शक्ते हैं इन सारे अर्थों को समझ कर और हम चारित्र और नईतिक मुल्यों का विकाश करने का प्रेत्न करें रितम्भरा प्रक्या और अप्रतिम्मेधा के धारक जैन्श्वेतांबर तेरा पंथ धर्मसंग के नीलाप्र कगन में तपो मैं और तेजो मैं आचार्य परंपरा के तेजस्वी महासूर्य आचार्य महाप्रक्य एक सिध्ययोगी जिनकी सकन ध्यान साधना से जाकरत हुई अदेंद्रिय चेतना अनभूत हुआ अज्यात जगत का सत्य और बन गई महाप्रक्य महासमर महाप्रक्य गुरुवर अरगे आस्थाका चड़ाएं अमल ध्यानी बिशद ग्यानी अमर है तेरी रिचाएं महासमर महाप्रक्य गुरुवर अरगे आस्थाका चड़ाएं ओम स्री महाप्रक्य गुरुवे नमः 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 पुर में आमा